उत्क्रमित मध्यमिक विद्याले खड़ सोता का तकरीबन एक करोड 16 लाग की लागत से बनने वाला 16 कमरे का भवन निर्मान में ठेकेदार द्वारा बरती गई धांदली 5 साल भी जाने के बाद भी नहीं बन सका भवन आदे अधूरे काम छोड़कर 5 साल से ठेकेदार हुए परार मवेशी और जल्वान रखने के काम आ रहा है भावन पटिहार जिले की आजम नगर प्रकंड छेत्र अंतरगत हाँ सोपड़ सरकारी विद्याले में बनने वाले भावनों के निर्मान कार में जयम कर लापरवाही बरती गई है यही कारण है कि अधिकतर विद्याले मे सर्वसिक्षा अभियान योजना के तहट बनने वाले भावन निर्मान के महज 5-6 साल में ही अपना वजूद खोने लगता है एक ऐसा ही मामला आजम नगर प्रकंड के उत्क्रमित मध्यामिक विद्याले खरसोता का है जहां वर्षों से तकरीबन एक कड़ोर 15 लाख रुप और अब तक एक बार भी विद्याले के भावन को दोबारा देखने नहीं आये हैं विद्याले के भावन कार्य एक मंजिल की चछत तक पूरी कर दूसरी मंजिल की आठ कमरे पूरी तरह से छोड़ कर साहब फरार है जानकारों की माने तो इस विद्याले में वर्षों से 2015-16 म निर्मान के लिए बिहार सिक्षा पर योजना के तहट राशी भेजी गई थी जिसे ठेकेदार सहाब के द्वारा भावन निर्मान मद की सारी राशी उठा तो लिया था लेकिन उस भावन को आधा अधूरा ही छोड़ कर फरार है अपने बच्चों के नामांकल है तू लॉग इन करे www.rpsbiharsaric.com सचपन इंडिया का फेवरिट फ्ले स्कूल करवाई अपने बच्चों का फ्री नामांकल पता डिडी सी आवास के पीछे नालंदा हिल्थ क्लब रोड एतवारी बाजार बिहार शरीफ नालंदा अधिक जानकारी के लिए विजिट करें